Hello students, we are discussing in this session exercise 13C question number 11। 1 से लेकर 10 तक पिछली वीडियो में अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। तो उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए I equal to सवाल नंबर 11 और ये 12 दोनों ही सिंपल हैं और ये कंसेप्ट अब तो आप लोगों को याद हो गया होगा अच्छी तरह से। इनवर्स फंक्शन दिखाई दे t मानना है, log x function दिखाई दे t मानना ही है, और उसके बाद लिमिट करना चेंज आ गया माने इंटीग्रेशन आ जाएंगे। तो इसमें हम किसको t माने, चलो पहले इसको रिपीट कर दें। Sine tan inverse x dx upon 1 plus x square. अब हमने सपोज किया t equal to tan inverse x, सोचना ही नहीं है, इनवर्स फंक्शन दिया हो तो t मानना ही है उसको। dt equal to 1 upon 1 plus x square dx। यहाँ लिमिट भी चेंज कर देते हैं। देखो x की जगह 0 रखेंगे तो ये 0 ही मिलेगा, इन्फिनिटी रखेंगे तो tan inverse infinity pi upon 2 होता है, तो ये लिमिट चेंज हो गई। अब मैंने काफ़ी सवाल कर दिए हैं बच्चों के लिए, तो लिमिट कैसे चेंज करते हैं if वगैरह लेके लिख देना। तो ये बन गया आपका function sine t d t, केवल बस इतना। साइन टी का integration minus cos t, limit 0 से पाई बाई 2, फॉर्मूला लिख देना साइड से। कॉस टी लिमिट रखिए pi by 2 minus cos 0, cos 90 की वैल्यू 0 होती है, कॉस 0 की वैल्यू 1 होती है, मतलब फाइनल आंसर इस सवाल का मिला हमें 1। ओके, चलिए ये हो गया। अब इसके बाद सॉल्यूशन 12 का, I equal to 1 से लेके e, है ना, इसको भी सिस्टमेटिक ढंग से लिख देते हैं हम पहले। हाँ, बुक में log square x लिखा है, एक ही बात है, और dx upon x। Log square x माने log x वाला फंक्शन दो बार, जैसे साइन स्क्वायर थीटा लिख देते हैं तो sine theta into sine theta दो बार, ठीक है। तो यहाँ हम let t equal to log x, On differentiating dt, तो ये हो गया 1 अपॉन एक्स dx, ठीक है। अब लिमिट चेंज कर देते हैं, तो put x equal to lower limit कितनी है 1, इक्वेशन 1 में रखेंगे तो log 1 और log 1 की वैल्यू 0, ठीक है। तो t equal to, हाँ t लिखेंगे, ये तो x की वैल्यू थी, तो t कुल मिला के कितना है, t equal to log x की जगह 1 रखा तो t की वैल्यू क्या मिला 0, और यहाँ ऐसे लिखना है put x equal to 1। अब हम put x equal to e put करेंगे इक्वेशन 1 में, तो ये log e और log e की वैल्यू 1 हो गई। हमारा इंटीग्रल है वो अब t की फॉर्म में कन्वर्ट होके बन जाएगा, लिमिट हो जाएगी इसकी 0 से 1, क्योंकि 1 पे दिया था 0 और e पे दे रहा है 1, और 1 अपॉन 1 प्लस t square, okay. और dx upon x की जगह रख देंगे dt, ठीक है। यहाँ ऐसा लिख सकते हैं फ्रॉम 1 एंड सेकेंड इक्वेशन से, ओके। इसका इंटीग्रेशन सबको पता है, tan inverse t, I equal to tan inverse t, limit 0 से 1, तो I equal to पहले हम रखते हैं tan inverse 1 minus tan inverse 0, I equal to tan inverse 1 pi by 4 होता है माइनस 0, फाइनली इसका आंसर पाई बाई 4, सवाल नंबर 12 का, ओके। सवाल नंबर 13, 14, 15 तीनों का सॉल्यूशन एक साथ करेंगे, ठीक है। तो देखो इस वाले सवाल में आपको अब तो ध्यान आ गया होगा कि अंडर रूट वाले फंक्शन को t मानेंगे, है ना। तो माना t बराबर under root x plus 2, okay. जब भी हम t मानते हैं तो इसका वर्ग करके ही हम अवकलन करते हैं, ओके। तो यहाँ से अवकलन से टी स्क्वायर का 2t dt, 2t dt, x का dx, ठीक है। तो ये थोड़ा वो t थोड़ा दोबारा लिखते हैं, 2t dt, I equal to, हाँ जी। अब हम लिमिट चेंज करते हैं तो लिमिट यहाँ से चेंज करेंगे, इक्वेशन 1 इसी को दे दो, ठीक है। x की जगह 0 रखूँगा तो ये मिलेगा अंडर रूट 2, और x की जगह 2 रखूँगा तो 2 प्लस 2 4, फाइनली 2 मिल जाएगा। और x की वैल्यू मैं यहाँ से निकाल देता हूँ t square minus 2, है ना। x की वैल्यू t square minus 2 हो गई, और इसको हमने क्या माना था, t माना था, और dx की वैल्यू 2t dt। ये बन गया सवाल, कोई दिक्कत तो नहीं भाई।
देखो एक बार फिर समझा दें, चलो पहले तो हमने लिमिट चेंज की इक्वेशन 1 से, लिखना हो साइड से लिख सकते हो, ठीक है। पहले x की जगह 0 रखा तो t की वैल्यू 2 मिली, फिर x की जगह 2 रखा तो 2 प्लस 2 कितना हो जाएगा 4, और 4 का स्क्वायर रूट 2, जी तो हो गई लिमिट चेंज। उसके बाद x की वैल्यू मैंने निकाली यहाँ से, ठीक है, कितना आ जाएगा x की value t square minus 2 equal to x, okay. उसके बाद ये x की वैल्यू रख दी और इसको हमने t suppose किया था और dx की वैल्यू 2t dt, okay. 2 को बाहर करो, ये t square का मल्टीप्लाई कर दो तो अंडर रूट 2 से लेके 2, तो ये मल्टीप्लाई करके 2 को बाहर रखने के बाद t की पावर 4 माइनस का 2t square dt हो जाएगा। और इसका इंटीग्रेशन करते हैं केयरफुली, t की पावर 5/5 और 2t की पावर 3/3, है ना। सबसे पहला नंबर का फॉर्मूला हमने लगा दिया। अब हम यहाँ वैल्यू रख रहे हैं, पहले अपर लिमिट, अपर लिमिट माने 2, तो 2 की पावर 5/5, फिर 2/3 2 की पावर 3 माइनस, अब रूट 2 लिख दो, रूट 2 की पावर 5/5 और 2/3 रूट 2 की पावर 3, ओके 2, ये हो गया 32/5 और ये हो जाएगा 8 दूनी 16/3 माइनस ये हो जाएगा कितना, रूट 2 की पावर 5 माने रूट 2 रूट 2 5 बार इंटू तो 4 रूट 2 अपॉन 5 और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये आ जाएगा रूट 2 माने हो गया 2 रूट 2, है ना, 4 रूट 2 अपॉन 3, ये तो 2 32/5 और 16/3, इसका एलसीएम ऐसा करो एलसीएम 15 ले लो, हटा, तो एलसीएम 15 ले लेंगे तो यहाँ 3 दूनी 6, 3 तरक 9 और ये 16 पंजे 80, है ना, और माइनस का 5 3 15 माने 4 तिया 12 रूट 2 और प्लस 5 चौक 20 रूट 2, 2/15, कैलकुलेशन ज़्यादा है इसमें, 96 में से 80 गए तो ये बचे 16 और ये प्लस के बचे 8 रूट 2, ठीक है। अब इसमें से कॉमन कर लो 8, तो 8 कॉमन कर लेंगे तो 2 गुणा 8 बटे 15 और ये बच जाएगा कितना 2 प्लस रूट 2। रूट 2 भी कॉमन कर सकते हैं तो ये आ जाएगा रूट 2 कॉमन कर लेंगे तो 16 रूट 2 अपॉन 15, यहाँ बच जाएगा रूट 2 और यहाँ बच जाएगा प्लस 1। ये है आंसर इस सवाल का। ओके, देखता हूँ सवाल नंबर 13, चलो उन्होंने आंसर छोड़ दिया है। 8 2 16, 32/15 और 16 √2/15, ये लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, चल जाएगा। चलो हाँ, सॉल्यूशन 14, सवाल नंबर 14, ध्यान से देखना, आप लोगों को पहले भी बताया है, साइन इनवर्स हो, कॉस इनवर्स हो, साथ में एक्स हो, स्क्वायर हो, कुछ भी हो, आप इसको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कन्वर्ट करके ही करेंगे। माने इस प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन को हम त्रिकोणमिति फलन में बदलेंगे। वो कैसे बदलेंगे, साइन इनवर्स एक्स को थीटा मान लेते हैं, तो माना sine inverse x equal to theta, तो x equal to हो गया साइन थीटा। ठीक है, क्यों बदल रहे हैं उसका भी कारण समझ लो भाई। साइन इनवर्स एक्स का मैं डायरेक्ट यहीं से अवकलन करता तो 1 बटे अंडर रूट 1 माइनस x square d x आता, तो वो यहाँ है नहीं, इसलिए साइन इनवर्स एक्स थीटा माना। ये तो पक्की बात है कि इनवर्स फंक्शन को टी मानना है। उसके बाद हम इसे उधर ले गए, ठीक है, इसका डिफरेंस अवकलन करेंगे तो d x equal to cos theta d theta. अब सवाल को बदल दीजिए थीटा की फॉर्म में, लिमिट भी चेंज कर देते हैं। x की जगह 0 रखूँगा तो 0 ही मिलेगा, 1 रखेंगे तो ये पाई बाई 2 मिलेगा। इतना भाई सब लोगों को आना चाहिए। साइन इनवर्स एक्स की जगह थीटा और dx की वैल्यू ये cos theta d theta. Integrating by parts, खंडश समाकलन विधि द्वारा। खंडश समाकलन विधि कैसे लगाते हैं, पहला फलन जैसा का जैसा, इसको फर्स्ट मानेंगे और इसको सेकंड, और ये सब लोगों को पता चल गया कि इसमें प्रथम और द्वितीय फलन किसको माना जाता है, कैसे हम फर्स्ट फंक्शन लेते हैं, कैसे हम सेकंड फंक्शन, आईलेट वाला रूल पिछला वीडियो देखिए। तो पहला फलन जैसा का जैसा, दूसरे का समाकलन फिर माइनस, फिर पहला फलन का अवकलन, इसका अवकलन कर देते हैं, थीटा का अवकलन 1 है ना, और इंटीग्रेशन कॉस थीटा का integration sine theta d theta, इस पर लिमिट 0 से पाई बाई 2 लिख दीजिए और ये 0 से पाई बाई 2 ऐसे लिख दो, ऐसे। इस पर लिमिट लगा दो pi by 2 sine pi by 2, 0 रखेंगे तो ये 0 हो जाएगा। साइन थीटा का इंटीग्रेशन माइनस कॉस थीटा होता है, लिमिट 0 से पाई बाई 2, तो ये बचा पाई बाई 2 केवल, साइन 90 की वैल्यू 1, और यहाँ माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे भी लिमिट अप्लाई कर रहे हैं तो cos pi by 2 minus cos 0, तो pi by 2 plus cos pi by 2 0 होता है, जे कॉस 0 की वैल्यू 1 हो गई, मतलब आंसर बचा हमारा pi by 2 minus 1। Okay, ये इस सवाल का आंसर है। तो हम उत्तर में क्या लिख देंगे, I equal to pi by 2 minus 1, ये। ओके, 15 pi by 6। सवाल नंबर 15, इसमें हम पूर्ण वर्ग दिखा बनाएंगे। देखो क्लियर दिख रहा है ये वर्ग समीकरण है, ठीक है। तो यहाँ i बराबर इसको ऐसे लिखेंगे, पहले 1/4 से लेके 1/2 dx, और इस माइनस को स्क्वायर रूट के अंदर ही कॉमन लेंगे तो x square minus x, ठीक है ये। अच्छा प्लस 0 लगा दें तो कोई दिक्कत नहीं है, इससे आपको पूरा वर्ग समीकरण दिखाई देने लगा। अब हम इसका पूर्ण वर्ग बनाएंगे तो देखो कैसे, 1/4 से लेके 1/2 dx, इस माइनस को बाहर मत निकालना स्क्वायर रूट से, बस इतना ध्यान रखना भाई। एक्स स्क्वायर की जगह एक्स लिखना है, पूर्ण वर्ग बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं अपन, पूर्ण वर्ग, complete squaring. Okay, complete squaring.
चलो हाँ, एक्स स्क्वायर की जगह एक्स, यहाँ क्या है -1, -1 का आधा लिखो 1/2 का स्क्वायर, है ना। इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, -2 भी करेंगे तो माइनस एक्स आ जाएगा, 1/4 एक्स्ट्रा बन रहा है तो उतना माइनस कर दो लो, चलो हो गया बैलेंस। 1/4 1/2 dx। हाँ, अब इस माइनस को यहीं अरेंज कर देते हैं तो 1/4 पहले लिख देते हैं और x minus 1/2 का होल स्क्वायर ऐसे लिख देते हैं, है ना। और अब आप लोगों को फॉर्मूला दिखाई देने लगा होगा कि इसमें हम कौन सा फॉर्मूला लगाएं। इसको लिख दो 1/2 का स्क्वायर और x minus 1/2 का स्क्वायर। तो आपको क्लियर दिख रहा है यहाँ पर formula dx under root a square minus x square कितना sine inverse x upon a रख दे। चलो चलो तो हाँ, x की जगह x minus 1/2 रखना है, a की जगह 1/2 रखना है, तो ये आ जाएगा sine inverse x minus 1/2 और ये 1/2। लिमिट है 1/4 से लेके 1/2। इसको एलसीएम लेके और सॉल्व कर लेते हैं, sine inverse 2x minus 1 only 1, LCM से एलसीएम कट गया है 1/4 से लेके 1/2। अब पहले हम 1/2 रख दें, साइन इनवर्स x की जगह 1/2 रख देंगे तो ये आ जाएगा 0 और साइन इनवर्स 1/4 रखेंगे तो ये आ जाएगा, मतलब x की जगह 1/4 रखा तो 2/4, तो 1/2 बचा, 1/2 माइनस 1 माने माइनस का 1/2 देगा। ओके, ये साइन इनवर्स 0 0 हो गया, ये माइनस बाहर आ जाएगा और ये रह गया पाई बाई कितना 3, पाई बाई 6। फाइनल आंसर इस सवाल का केवल पाई बाई 6 है, 30 डिग्री रेडियन में पाई बाई 3, ये आंसर। अरे भैया ये पाई बाई 6 है। सवाल नंबर 16 और सवाल नंबर 17 जी देखने में एक जैसा लग रहा है भाई, यहाँ 5 + 4 साइन एक्स है, यहाँ 3 + 4 साइन एक्स है, मगर यहाँ पर हमें सपोर्टर फंक्शन नहीं है, माना उसका डेरिवेटिव dx के साथ नहीं है, लेकिन यहाँ पर है साइन एक्स का डेरिवेटिव cos x dx, तो ये बहुत आसान पड़ेगा। ये वाला ध्यान करिए कैसे किया था, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ऊपर cos sign वगैरह कुछ नहीं है तो आप यहाँ पर साइन एक्स का ट्रिग्नोमेट्रिक का एक फॉर्मूला बताया था, ठीक है, 0 से पाई बाई 4 कौन सा, वो मैं यहाँ लिख देता हूँ और लिखना पड़ेगा, उसके बिना काम चलेगा नहीं। 4 ये रखना पड़ेगा, 2 tan x by 2 और 1 plus tan square x by 2। अगर यहाँ कॉस होता तो 1 minus tan square x by 2 upon 1 plus tan square x by 2 दोनों होते तो साइन का ये लगाना पड़ता, कॉस का ये लगाना पड़ता। अगर ऊपर, हाँ इसमें नहीं करना पड़ेगा, इसमें तो हम डायरेक्ट टी मानेंगे, आप देखना। इसलिए मैंने दोनों लिख दिए कि आपको कंपेयरिंग करने में दिक्कत ना आए कि कहाँ क्या करते हैं, है ना। इसका एलसीएम ले लो, 0 से पाई बाई 4, LCM ऊपर dx के साथ पहुँच जाएगा 1 plus tan square x by 2 dx और 5 और 1 plus tan square x by 2 plus का 8 tan x by 2। वैसे तो आपको कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए, फिर भी मैंने शाम को 5 से 6 लाइव क्लास चालू की है, यूट्यूब पर रह सकती है, जूम ऐप पर रह सकती है, वो मैं आपको मैसेज द्वारा बता दिया करूँगा। जो स्टूडेंट्स जुड़ नहीं पाए हैं वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस सारा पूरा पेपर ये मैं जो बोर्ड पर करवाऊँगा शाम को उन्हीं में से आएगा, इसलिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस वाली क्लास भूल के ना छोड़ें, लाइव क्लास है और आप लोगों के लिए टोटल फ्री कोरोना की वजह से इस साल के लिए केवल, है ना। चलो, तो ये sec square x by 2 dx 5 plus 5 tan square x by 2 plus 8 tan x by 2। फिर उसके बाद आपको ध्यान में आ रहा होगा tan x by 2 को हमने t माना था, let t equal to tan x by 2 on differentiating t का dt, tan x by 2 का बन जाएगा 1 by 2 sec square x by 2 dx। 2 को इधर ले आओ, ये 2 क्यों आता है पता है ना, एंगल का जब करते हैं PFA rule से, tan theta का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर थीटा, फिर एंगल का वही करेंगे तो x upon 2 का अवकलन करेंगे तो 1 अपॉन 2 dx आएगा, तो वो वाला 2 है यहाँ, sec square x by 2 dx। चलिए लिमिट भी यहीं चेंज कर देते हैं। जब हम यहाँ 0 रखेंगे तो 0 मिलेगा, पाई बाई 4 रखेंगे तो ये पाई बाई 8 हो गया, यहाँ प्रॉब्लम आ गई पाई बाई 8, ठीक है। तो पाई, सॉरी वो भी tan pi by 8, tan pi by 8 माने 22.5, सो टेन 22.5 की वैल्यू तो तुम्हारा √2 माइनस 1 हाँ अपॉन 2 √2 के करीबन निकलेगा, दिक्कत देगा। ठीक है, आपका सवाल सही है कि गलत है? अरे 0 से गड़बड़ क्या कर गए, लिमिट तभी तो मैंने कहा यहाँ तो बहुत दिक्कत आ जाएगी। लिमिट भाई पाई बाई 2 है, करेक्शन कर लेना, सॉरी ये गलती से पाई बाई 4 लिख गया तो यहाँ प्रॉब्लम खड़ी हो जाती, क्योंकि यहाँ पर जब मैं x की जगह 0 रखूँगा तो ये 0 लोअर लिमिट हो गई। अपर लिमिट पाई बाई 4 नहीं रखना, कितना रखना है पाई बाई 2। तो पाई बाई 2 रखेंगे तो यह पाई बाई 4 बन जाएगा, तो tan pi by 4 हो जाएगा 1, क्योंकि अगर पाई बाई 4 लिमिट कर देंगे तो यहाँ बन जाएगा tan 22.5, tan 22.5 degree. Tan 22 half degree की वैल्यू पता है कैसे निकालना पड़ेगा, फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, tan theta by 2 का 1 minus cos theta upon sine theta, फिर थीटा की जगह 45, फिर सॉल्व करके तो मतलब √2 माइनस 1 अपॉन 2 √2 इसकी वैल्यू आ जाती है। लेकिन ये मैंने इतना कॉम्प्लिकेटेड सवाल कैसे हो सकता है। चलो sec square x by 2 dx की जगह क्या रख दें, 2 dt, तो ये 5 प्लस 5t square plus 8t, ठीक है। इसको सिस्टमेटिक ऐसे लिख लेते हैं क्योंकि इसके गुणनखंड तो होने नहीं है। 2 dt इसका बनाएंगे अपन पूर्ण वर्ग, तो पहले ऐसा करो टी वर्ग लिखेंगे, फिर 8t लिखेंगे, फिर 5 लिखेंगे। तो पहले मैं डायरेक्ट 5 कॉमन निकाल रहा हूँ, इसका 5 कॉमन निकाल रहे हैं। 5 कॉमन का मतलब 5 का डिवाइड दे दो इसमें, तो ये आ जाएगा t square 8 upon 5t और प्लस का 1, ये बन जाएगा। अब हम कंप्लीट स्क्वायरिंग करते हैं इसकी। 2 को ही मैंने बाहर लिख दिया है, टी स्क्वायर की जगह टी, 8 अपॉन 5 का आधा 4/5 का वर्ग और प्लस 1 में से इसका वर्ग घटा दो 16/25, ठीक है। तो 2 अपॉन 5, हाँ लिमिट चल रही है 0 से 1, 0 से 1 dt, और t plus 4 upon 5 का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा 25 16 माने 9/25 माने 3/5 का वर्ग। अब आप लोगों को फॉर्मूला दिख रहा होगा x square plus a square माने 1 upon a tan inverse x upon a। थोड़ा सा रफ करना पड़ेगा इधर का हिस्सा। हाँ तो फॉर्मूला कौन सा लग रहा है यहाँ, 1 upon a tan inverse x upon a। तो ये 2 अपॉन 5 तो ऑलरेडी है, 1 अपॉन ए, ए का मतलब हो गया 3 upon 5 tan inverse x upon a माने t plus 4 upon 5 upon a means 3 upon 5। Okay, limit है 0 से 1, 5 से 5 कैंसिल हो गया, 2 अपॉन 3 tan inverse LCM ले लो तो ये बच जाएगा 5t plus 4 upon 3। अब रखेंगे हम लिमिट, तो 2 2/3 मैं 1 रखूँगा तो ये मिल रहा है आंसर कितना, हाँ 5 4 9, 9 के आधे 3 3, ओके। और 0 रखेंगे तो 4/3। यहाँ पे भी नहीं माना इन लोगों ने, tan inverse x minus tan inverse y का फॉर्मूला लगाया है तब आंसर बना है। तो tan inverse 3 minus 4/3 और 1 प्लस 3 इंटू 4/3, LCM ले लेवा के फाइनल आंसर अब आ रहा है 3 तक 9, 9 में से 4 गए तो यहाँ बचेंगे 5 और ऊपर आ जाएगा 3 4 3 12, 12 3 15, है ना, 3 इधर 4 3 12, 12 3 15, 5 से काट दो, ये है इसका लास्ट आंसर। इससे अपन आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अब उन्होंने कहाँ बीच में छोड़ा है वो भगवान जाने। 5 6 5 5 3 15, ये है आंसर इसका। सरल है 16वें की अपेक्षा। क्यों सरल है? क्योंकि यहाँ साइन एक्स को मैं अगर टी मानूंगा तो साइन एक्स का derivative cos x dx वहाँ दिया है, सपोर्टिंग फंक्शन दे दिया यहाँ, ठीक है। जहाँ सपोर्टर फंक्शन होता है वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो let t equal to, अच्छा जैसे मैं बोल रहा हूँ कि साइन एक्स को टी मानना है तो साइन एक्स के साथ में अगर मैं 4 ले लूँ प्लस 3 ले लूँ, उसको टी मानूँ तो कोई फ़र्क तो पड़ने वाला नहीं। तो पूरा फंक्शन ही हम नीचे जितना भी दिया है डिनोमिनेटर में उस पूरे को टी मान लेते हैं। ऑन डिफ्रेंशिएटिंग dt 3 का 0 प्लस 4 साइन का कॉस एक्स dx, तो dt by 4 equal to cos x dx। ये अब लिखेंगे from 1 and second equation से I equal to, चलिए पहले हम लिमिट चेंज करते हैं। तो x की जगह अगर मैं 0 रखूं तो साइन 0 हो जाएगा, 3 बचेगा केवल, ठीक है। और x की जगह पाई बाई 3 माने 60 रखें, लिमिट बहुत खतरनाक बना दी इसकी भी, ठीक है। 60 रखें तो ये देगा 3 प्लस 4 √3/2, ये देगा। ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 4 को काट लेंगे अपन। तो अब अपना cos x dx की जगह तो रख देंगे कितना, dt by 4 यहाँ लिख देंगे, ये नीचे बचा केवल t, फिर भी सरल पड़ेगा क्योंकि सपोर्टिंग फंक्शन है उसका, ठीक है। I equal to 1/4, limit है 3 से लेके 3 प्लस 2 √3 और ये 1 upon t dt। 1 upon t का इंटीग्रेशन log t लिख देंगे, ओके। तो I equal to 1/4 log t और वैल्यू है 3 से लेके 3 प्लस 2 √3, ओके। लिमिट अप्लाई कर दो, तो log 3 plus 2 √3, बस ये सवाल अंतिम सांसें गिन रहा है। तो I equal to 1/4 log 3 plus 2 √3, और माइनस वाली वैल्यू हम डिवाइड में लिख सकते हैं, लेकिन अपर लिमिट ये थी और लोअर लिमिट 3 थी, ये 2 कहाँ से बन गया भाई, ये 3 का डिवाइड दे दो। ओके, आंसर यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं, 3 को अलग अलग लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा 1 प्लस, लिख ही दें, पता नहीं आंसर उन्होंने कितना लिखा हो, आप तो यहाँ तक छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर 3 का डिवाइड 3 में देंगे तो 1, और 3 का डिवाइड √3 में, मतलब √3 में 3 का डिवाइड देंगे तो 2/√3, बस इससे अपन आगे नहीं ले जा सकते इस सवाल को। अब क्या लॉग की वैल्यू रखेंगे। Okay finish.